अगर आपको हेल्दी खाना पसंद है तो आज की ये moong dal toast की रेसिपी आपको बेहद पसंद आएगी। ये हेल्दी भी है और टेस्टी भी है, बनाने में बहुत आसान है। आप इसे बच्चे के लंच बॉक्स में भी बना करके भेज सकते हैं, सुबह के breakfast में भी बना करके खा सकते हैं। तो लास्ट तक बने रहिएगा।
हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे जी। मैं हूं प्रियंका डल, मेरे चैनल Vegfoodlover में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए तो आज की डिश बनाना शुरू करते हैं।
ये मैंने ले ली है मूँग दाल। मैंने 1 cup ली है मूँग दाल। आप अपने घर पर कप या कटोरी से नाप करके ले सकते हैं। मैंने 1 cup लिया है। अब ले लेंगे हम एक बाउल, उसमें डाल देंगे ये जो हमने दाल ली है मूँग दाल, उसे डाल देंगे। इसमें डालेंगे पानी। हमें इसे 2 से 3 बार अच्छे से मसल मसल के धो लेना है। 3 बार ये देखेंगे हाथों से अच्छे से मसलेंगे तो इसका ये अच्छे से धो लेंगे इसे। ये देखेंगे पानी जो है एकदम वाइट वाइट सा हो गया है। इसे अच्छे से मैंने धो लिया है। इसमें से मैंने पानी निकाल दिया है 3 बार धो करके। अब इसमें पानी और डाल देंगे हम, इसे भिगो करके रखेंगे हम। मैं पूरी रात के लिए इसे भिगो करके रखूँगी। अगर आपको जल्दी है तो आप 1 घंटे के लिए भी भिगो करके रख सकते हैं। मैं पूरी रात के लिए इसे भिगोने के लिए रख रही हूँ। ये देखेंगे पूरी रात भिगने के बाद ये देखेंगे ये दाल जो है वो अच्छे से फूल गई है। आपको देखने से ही पता चल रहा होगा इसका कलर भी थोड़ा सा लाइट हो गया है और अच्छे से फूल गई है। जो अब इसका पानी है वो हम इसका पानी निकाल देंगे। ये देखेंगे मैंने दाल का पानी निकाल दिया है। अब ले लेंगे हम एक मिक्सी का जार, उसमें जो हमारी सारी दाल थी भिगोई हुई वो डाल देंगे इसमें। फिर इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च। मैंने 3 से 4 हरी मिर्च ली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें, 2 से 3 चम्मच, ज़्यादा नहीं डालना है, जिससे कि दाल अच्छे से पिस जाए। ये देखेंगे मैंने थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिया, दाल अच्छे से पिस गई है। आप देख सकते हैं एकदम पेस्ट बन करके तैयार हो गया है दाल का। अब हम ले लेंगे एक बाउल, इसमें सारा जो हमने दाल को पीसा है इस पेस्ट को डाल देंगे। ऐसे ही सारे दाल को हमें पीस करके तैयार कर लेना है। ये देखेंगे सारी दाल मैंने डाल दी है। थोड़ा सा इसमें 2 से 3 चम्मच पानी डालेंगे। 2 से 3 चम्मच से ज़्यादा पानी नहीं डालना है हमें, बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है। ये देखेंगे अच्छे से हो गई है ये ग्राइंड। इसे भी हम इसे बाउल में निकाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे शिमलामिर्च। आधा cup मैंने शिमलामिर्च ले ली है, जिसे कि मैंने काट लिया है मीडियम साइज में। फिर मैंने ले लिया है गाजर आधा cup, जिसे कि मैंने कद्दूकस कर लिया है गाजर को। आप चाहे तो बारीक बारीक चॉप भी कर सकते हैं। फिर मैंने ले लिया है एक प्याज, एक छोटा प्याज लिया था, इसे भी मैंने काट लिया है।
फिर मैंने ये ले लिया टमाटर, एक छोटा टमाटर लिया था, इसे भी मैंने कट कर लिया है, बीज निकाल दिए थे मैंने। फिर मैंने ले लिया है धनिया, दो से तीन चम्मच मैंने धनिया ले लिया, जिसे कि मैंने काट करके अच्छे से धो दिया था। फिर मैं इसमें डालूँगी दो छोटे चम्मच नमक डाल दूँगी, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर मैंने ले लिया आधे छोटे चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, एक चौथाई चम्मच लेंगे हम काली मिर्च का पाउडर। फिर मैंने ये ले लिया है जीरा पाउडर आधी छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर लेंगे आधी छोटी चम्मच या एक चौथाई चम्मच भी आप डाल सकते हैं। इन सभी को डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये जो दाल की हम टोस्ट बना रहे हैं ना, moong dal toast, ये आपको बेहद पसंद आने वाले हैं आज। ये हाई प्रोटीन है, वेजिटेरियन है, बहुत ही हेल्दी है। आप इसे बच्चों को ज़रूर खिलाइए बना करके, झटपट से बन करके तैयार हो जाते हैं कम मेहनत में। ये देखेंगे अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर दिया है। इसके चाहे तो आप चिल्ला भी बना सकते हैं, ऐसे बैटर बना के बैटर इसका आप चाहे तो चिल्ला भी बना करके खा सकते हैं। ये देखेंगे मैंने एक तवा ले लिया है, उसे अच्छे से मैंने गर्म कर लिया है, उस पर लगाएंगे थोड़ा सा घी। और मैंने एक ब्रेड ले लिया है, यानी मैंने लिया है वाइट ब्रेड, आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। ब्रेड के ऊपर अच्छे से इसे हमें लगा देना है सारे मिक्सचर को जो हमने बनाया है। ये देखेंगे मैंने सारे ब्रेड पे लगा दिया है। अब इसे हम उल्टा करके डाल देंगे तवे के ऊपर और थोड़ा सा घी लगाएंगे साइडों से, ताकि जो चिपके ना, अच्छे से पक जाए। फिर इसी के ऊपर, इसके ऊपर से भी लगा देंगे हम सारा मिक्सचर जो हमने बना करके रखा है मूंग दाल वाला, वो इस पर डाल देंगे और इसे भी थोड़ी देर के लिए हम पकने के लिए छोड़ देंगे। फिर थोड़ी देर के बाद इसे पलट देंगे। ये देखेंगे इसे प्रेस करेंगे, प्रेस कर कर ही इसे आप पकाइएगा, नहीं तो ये कच्चा रह जाएगा अंदर से। धीरे धीरे प्रेस करिएगा और पकाते जाइएगा स्लो गैस पे। ये देखेंगे साइडों से मैंने थोड़ा सा घी और लगा दिया है। अगर आपकी जो शेप है ब्रेड की सही नहीं बनती तो आप साइडों से ऐसे भी सेट करके सही कर सकते हैं, सेट आराम से हो जाती है। थोड़ा सा ऊपर घी लगाएंगे और इसको प्रेस करते हुए हमें पका लेना है। ये देखेंगे हल्का हल्का सा ब्राउन होने लगा है। ये हमारा ब्रेड बन करके तैयार है। ऐसे ही हम बाकी सारे ब्रेड भी बना करके तैयार कर लेंगे। बहुत आसानी से बन करके तैयार हो जाती है। सिर्फ ब्रेड पे हमें ये लगाना है और इसे पकाने के लिए रख देना है। फिर ऊपर वाले ब्रेड पे भी लगा देना है घी लगा करके। ये देखेंगे आप प्रेस करते जाएंगे तो अच्छे से ये पक जाएगा। ये देखेंगे हमारा जो moong dal toast है वो बन करके हो गए हैं तैयार, फटाफट से बन जाते हैं। आप भी रेसिपी ट्राई कीजिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching. राधे राधे जी।